आप देख रहे हैं ट्राइबल न्यूज, हमेशा सच के साथ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ट्राइबल न्यूज और मैं हूं आपके साथ अभिषेक। भारत देश के राज्यों की रोचक जानकारी की श्रृंखला में पिछली कड़ी में हमने आपको दिखाया था असम राज्य के प्रतीक स्वरूपों को, और श्रृंखला की इस कड़ी में आपको बताएंगे असम राज्य की संस्कृति से जुड़े आभूषण और वेशभूषा को। तो चलिए आपको बताते हैं असम संस्कृति से जुड़े आभूषण और वेशभूषा कौन सी है। MokhlaChador. असम कई प्रकार के रेशम का घर है। सबसे प्रमुख और प्रतिष्ठित मुगा, प्राकृतिक सुनहरा रेशम, केवल असम के लिए विशिष्ट है। मुगा के अलावा पाट नामक दो अन्य किस्में हैं। एक मलाईदार-चमकीले-चांदी के रंग का रेशम और एरी, जो सर्दियों के लिए गर्म कपड़े बनाने के लिए उपयोग की जाने वाली किस्म है। ग्रामीण परिवार उत्कृष्ट बुने हुए डिजाइन वाले रेशम और रेशमी वस्त्रों का उत्पादन करते हैं और अद्भुत रंग संयोजन के साथ विभिन्न प्रकार के सूती वस्त्र बनाते हैं। MokhlaChador महिलाओं द्वारा पहनी जाने वाली एक स्वदेशी पारंपरिक असमिया पोशाक। कपड़े के दो मुख्य टुकड़े होते हैं जो शरीर के चारों ओर लपेटे जाते हैं। कमर से नीचे की ओर लिपटा हुआ निचला भाग मेखला कहलाता है। कपड़े का एक लंबा टुकड़ा चडोर, जिसका एक सिरा मेखला के ऊपरी हिस्से में टिका होता है और बाकी को चारों ओर लपेटा जाता है। असमिया दुल्हन की पोशाक के हिस्से के रूप में और अन्य स्वदेशी पारंपरिक कार्यक्रमों जैसे बिहू आदि में इसे पहना जाता है। असमिया आभूषण। असमिया आभूषण असमिया संस्कृति के सबसे महत्वपूर्ण भागों में से एक। यह आमतौर पर सोने से बना होता है, जिसे केशाजून या कच्चा सोना कहा जाता है। आभूषण देखने में बहुत सुंदर है और असमिया संस्कृति का एक बहुत ही प्रतिष्ठित हिस्सा। आभूषण आमतौर पर हाथ से बने होते हैं। असमिया आभूषणों के पारंपरिक डिजाइन सरल होते हैं, लेकिन लाल रत्न, माणिक या मीना से सजाए जाते हैं। सोने के गहने पर काले, लाल और हरे रंग बहुत खूबसूरत लगते हैं और ये रंग पूर्वोत्तर राज्यों की जनजातियों और समुदायों के पारंपरिक परिधानों पर भी हावी है। ट्राइबल न्यूज की इस खास पेशकश में आज हमने असमिया संस्कृति से जुड़े आभूषण और उनकी वेशभूषा के बारे में आपको जानकारी दी। ये जानकारी आपको कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। असम संस्कृति से जुड़ी श्रृंखला की अगली कड़ी में आपको दिखाएंगे असमिया नृत्य के बारे में। तो तब तक के लिए दीजिए इजाजत, देखते रहें ट्राइबल न्यूज, हमेशा सच के साथ।
आप देख रहे हैं ट्राइबल न्यूज, हमेशा सच के साथ।